हलो आप देख रहे हैं मायापुरी कट मैं हूँ आपके साथ प्रियार अगवंशी और स्वागत है आपका मायापुरी अपडेट्स में जहां हम आप तक बॉल्लिवुड से जुड़ी सारी खबरे पहुचाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं वरुनधवन और समान्ता रूत प्रभू अपनी आने वाली वेब सीरीज सिटाडल हनी बनी को लेकर काफी जादा चर्चा में हैं ये प्रियंका चोप्रा की अमेरिकन ड्रामा वेब सीरीज सिटाडल का भारती वर्जन है अब मेकर्स ने सिटाडल हनी बनी का नया ट्रेलर भी जारी कर दिया है जो जबरदस्त आक्शन और सस्पेंस भरपूर है ट्रेलर में वरुनधवन और समान्ता रूत प्रभू जबरदस्त आक्शन करते नजर आ रहे हैं और इस सीरीज का प्रेमियर 7 नवंबर 2024 से OTT अमजॉन क्राइम विडियो पर होने जा रहा है संजलीला भंसाली की लव एंड वॉर की शूटिंग से चुड़ी इंपोर्टन इंफॉमेशन सामने आ रही है रिपोर्ट्स के मताबिक लव एंड वॉर का ग्रेंड सेट मुंबई में बन कर तयार हो गया है फिल्म लव पॉशल उनके साथ शामिल होंगे और इसके बाद आलिया लव एंड वॉर की शूटिंग शुरू करेंगी बता दें कि एफ फिल्म एद दोहजार चब्वीस को रिलीज होगी अरजन कपूर ने हाल ही में मलाइका अरोडा के साथ अपने रिष्टे पर चुपी तोड़ दी है जीहां अरजन कपूर को हाल ही में राज ठाकरे की दिवाली पार्टी में दीखा गया था जुसमें रोहित शेटी के डिरेक्शन में बनी फिल्म सिंगा मगैन की पूरी टीम पहुंची थी अब इस दौरान पाप्स ने जब अरजन से पूछा कि मलाइका अरोड़ा कैसी है तो इस सवाल का उन्होंने हसते हुए जवाब दिया और उन्होंने कहा कि अभी मैं सिंगल हूँ रिलाक्स करो बीदिशनिवार दिलजीब दोसाज का दिली के जवार लाल नहरू स्टेडियम में कॉंसर्ट हुआ था जिसमें लगभग 35,000 लोगों ने पाट लिया और जम कर इंजॉई भी किया लेकिन अब इस इवेंट के बाद स्टेडियम का हाल बेहाल हो गया है कच्रा, शराब की बोतले और टूटी कुर्सिया हर जगा बिखरी मिली है जिसके बाद एथलीट बेयंत सिंग ने इसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी शेयर किया है जिसमें उन्होंने इस साथ दिखाया कि वहां कितना कच्रा है और इस पर अपनी नाराजगी भी जताई विद्या ने बताया कि अनके करियर के लिए गेम चेंजर साबित हुई थी और जब मिलन लूत्रिया ने उन्हें इस फिल्म का ओफर दिया था तो उन्होंने बिना जुजग केस के लिए हां कर दिया था दिगज अक्टर अनुपम खेर इस वक्त अपनी अपकमिंग फिल्म विजे 69 को लेकर सुर्क्यां बटो रहे हैं और अब निर्मादाओं ने विजे 69 का ट्रेलर भी जारी कर दिया है जिसमें अनुपम खेर ने एक बार फिर अपनी उम्दा अदकारी से आउडियंस का दिल जीत लिया है इस फिल्म का प्रेमियरा तवंबर 2024 से OTT प्लाटफॉर्म नेट्फिक्स पर होने वाला है दिगज अबिनेता नाना पाठेकर अपनी आगामी फिल्म वनवास को लेकर काफी जादा चर्चा में है इस फिल्म में अभिनेता उतकर्श शर्मा भी मुख्य भूमिका में होंगे वहीं अब वनवास का टीजर भी मेकर्ज ने रिलीस कर दिया है जोसे फैंस भी काफी पसंद कर रहे है वहीं इस फिल्म की कहानी एक पिता और बेटे के रिष्टे पर है बता दें कि वनवास इस साल क्रिस्मस के खास मौके पर यानी 20 दिसमबर 2024 को सिनेमा घरों में दस्तक देगी बॉल्वूड आप्टरिस साई मांज़ेकर ने अपने इस्टेग्राम पर हाल ही में कुछ बेहदीश शांदार तस्वीरें शेयर की है जिसमें वो एक स्टाइलिश मरून आउटफिट में नज़र आ रही है अप्टरिस के खुले बाल, लाइट मेकप और एरिंग्स के साथ साथ बैकलेस स्टाइल ने उनके लुक को और भी खुबसुरत बना दिया है इन तस्वीरों में साई का कॉन्फिडेंस और स्टाइलिश अंदास साफ दिखाई दे रहा है जो उन्होंने फोटोज में अलग अलग पोजिस भी दिये जो उनकी होटनेस को और भी ज़्यादा बढ़ा रहे है सोशल मीडिया पर बिग बॉस फेम निक्की तमबोली का नया लुक काफी ज़ादा वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे एक वीडियो में निक्की तंबोली नियॉन फ्रिल ग्रीन साडी और बड़े बड़े जुमकों के साथ अपने हुसन की बिज्विया गिरा रही है और फांस उनके इस लुप पर अब मरमिटे हैं सिर्फ यही नहीं इस दोनार निक्की के साथ उनके रूमर्ड बॉल फ्रेंड अर्बास पटेल भी नजर आये थे खबर है कि फिल्म सिंगम अगैन के कुछ सीन्स पर सैंसर बोर्ड ने कैची चला दी है जिसके बाद बोर्ड ने सिंगम 3 को US सर्टिफिकेट भी सौपा है सैंसर बोर्ड ने 23 सेकंड लंबे मैच कट सीन को बदलने को कहा है और इस सीन में भगवान, राम, मासीता और हनुमान को सिंगम, अवनी और सिंभा के रूप में दिखाया गया वहीं सिंगम और श्री राम के पैच चुने वाले सीन को भी चेंज करने के लिए कहा गया है आज के लिए मायापुरी अपडेट्स में इतना ही ऐसी और कबरों के लिए मायापुरी के साथ जुड़े रहे और अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें